हेलो गाइज और वेलकम तो स्टिक शिफ्टेड और आज की इस वीडियो में न्यूरी लॉस्ट यामा आर्वाइब वीफोर के बारें बात करेंगे सो यामा आर्वाइब एक 150cc सेग्मेंट की स्पोर्ट्स बाइक है जिसको दो वेरिंट्स में लॉंच किया है जो है R15 V4 जिसका प्राइज से रुपीज 1.68 Laks एक्शोरूम और इसका दूसरा वेरियंट है gamma R15 M जिसका प्राइज से रुपीज 1.78 Laks एक्शोरूम और new R15 V4 को four color options के साथ लॉंच किया है जो है metallic grey, racing blue, dark night, metallic red जैसे color option के साथ लॉंच किया है अब बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रेंट लुक के बारे में सो फ्रेंट से इस गाड़ी को completely new look दिया जाता है जहां इसे new LED projector headlights के साथ LED DRLs दिये जाती है Around 5 में फ्रेंट में अब USD folks दिये जाते हैं और इनके अलावा rear और फ्रेंट में blue accents के साथ alloy wheels दिये जाते हैं काफी aggressive लगते हैं और बात करते हैं इस गाड़ी में मिनने वाले new features के बारे में सो इसे एक new LCD instrument cluster with track and straight display mode और इनके साथ इसमें Bluetooth connectivity feature भी दिया जाता है जिसमें SMS alert और calling alert feature भी दिया जाता है Other than these features, R15 V4 में projector LED headlights along with LED turn indicators भी मिल जाते हैं और अब इस गाड़ी को front में USD folks दिया जाते हैं और साथे साथ इसमें traction control, dual channel ABS, आगे पीछे disc brake और Bluetooth connectivity features भी दिया जाता है इन सब के अलावा इस गाड़ी में अब new LCD instrument cluster with gear shift indicator, track and street display mode जैसे features भी अब मिल जाते हैं अगर आप इस bike का racing blue color या M edition लेते हो तो इन दोनों variants के साथ इस गाड़ी में quick shifter भी दिया जाता है अब बात करते हैं engine specs के बारे में, so इसे 155 cc का liquid cool single cylinder petrol engine दिया जाता है जो 18.4 bhp की power produce करता है और 14.2 nm का torque generate करता है, paired with a 6 speed transmission I hope you all got this video informative, so make sure to like this video